Airtel sim me net nahi chal raha hai Realme phone के अंदर, या फिर Jio sim me net nahi chal raha hai Realme phone के अंदर। आपके पास Realme का कोई भी फ़ोन है, उसमें Airtel सिम या Jio सिम पड़ी हुई है, उसमें नेट नहीं चल रहा है, तो इस वीडियो को देख लीजिए, हंड्रेड परसेंट सॉल्यूशन इस वीडियो में है। तो चलिए इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बताते हैं। देखो, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं हमेशा यहाँ पे आपके लिए हेल्पफुल वीडियो लेके आता रहता हूँ। तो चलिए बताते हैं और आगे बढ़ाते हैं वीडियो को। सबसे पहली सेटिंग है, आपको नोटिफिकेशन पैनल को नीचे की तरफ खींचना है इस तरीके से। यहाँ पे आपको दिखेगा एरोप्लेन मोड, इस तरीके से आपको देख लेना है इधर उधर करके एरोप्लेन मोड। सबसे पहले आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे थोड़ा वेट करना है, उसके बाद इस पर आपको फिर से क्लिक कर देना है इस तरीके से। अब आपको यहाँ से बैक करना है, मैंने बैक इस तरीके से कर दिया है। अब आपको क्या करना है, मोबाइल की सेटिंग में जाना है। जैसे आप मोबाइल की सेटिंग में आ जाएंगे, यहाँ पे आपको दिखेगा मोबाइल नेटवर्क का एक ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। अब आपको इस पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से नेक्स्ट पेज मिल जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे दिख जाएगा सिम वन या सिम टू, ठीक है। अब यहाँ पे आपके फ़ोन में Jio Airtel कोई भी पड़ी हो, उसी सिम पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है जिससे आप नेट चला रहे हैं, ठीक है। जैसे मैंने क्लिक कर दिया, यहाँ पे आपको देखो क्या करना है, ये आपका बंद तो नहीं है ये चेक करना है, यहाँ पे इसे आपको ऑन रखना है, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पे डाटा रोमिंग बंद होगी तो इसे भी आप यहाँ से ऑन कर लीजिए। वाईफाई कॉलिंग देखो बंद होगी या नहीं है तो उसे आप बंद कर दीजिए, ठीक है, इस तरीके से। एक्सेस पॉइंट नेम पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको थ्री डॉट मिलेंगे, रीसेट एक्सेस पॉइंट पे क्लिक करके अपने एपीएन सेटिंग को यहाँ से रीसेट कर देंगे। उसके बाद बैक करेंगे। अब यहाँ पे ऑपरेटर का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे ऑटो सेलेक्ट होना चाहिए, ये आप दो सेटिंग करेंगे। अब आपको क्या करना है, फिर यहाँ पे आपको एक सर्च बार दिखेगा, यहाँ पे डालना है टाइम एंड डेट, ठीक है, जैसे कि टाइम एंड डेट डालेंगे आप, ठीक है, डी ए टी, इस तरीके से। या फिर यहाँ पे आपको इस तरीके से बैक, यहाँ पे आपको बैक करना है, मैं यहाँ पे बैक करता हूँ। यहाँ पे आपको दिखेगा इस तरीके से एक सेटिंग, एडिशनल सेटिंग, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे डेट एंड टाइम का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर क्लिक करना है। यह आपका यदि यहाँ पे ऑटोमेटिक सिलेक्ट नहीं है तो यहाँ पे ऑटोमेटिक सिलेक्ट कर दीजिए दोनों ऑप्शंस को इस तरीके से। अब आपके फ़ोन में नेट भी चलेगा, आपको प्रॉब्लम आ रही थी वो भी सॉर्ट आउट हो जाएगी। अब यहाँ पे एक सेटिंग और करनी है, फ़ोन का जो पावर वाला बटन है उसे आपको दबाना है, ठीक है। फ़ोन का पावर वाला बटन दबाएंगे, फ़ोन को यहाँ से एक बार रीस्टार्ट करेंगे, फ़ोन ऑन हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी, ठीक है। वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। जय हिंद, वंदे मातरम।